सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल जीवन है पानी की पून को और पाएं आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले धन्यवार जय जिनेंद्र गुरुजी जय जिनेंद्र बच्चो आज की कहानी का शीर्षक है ज्ञान की निष्ठा दिलाती प्रतिष्ठा बच्चो कलिंग देश की बरबर नगरी में चंद्र कीर्थी डामक के समराठ थे उनके एक सुमती चंद्र डामक के प्रमुख राजमंत्री थे सुमती चंद्र की मृत्यु के उपरांत समराठ चंद कीर्थी ने उनकी पुत्र को बुलावा बेजा एक समय ऐसा था जब समराठ के बाद उसका पुत्र उस राजगंती का हकदार होता था मंत्री के बाद उसका पत्र मंत्री पत्र का हकुदार होता था भद्र कुमार के दरवार में जाने के पूर्वी उसकी माने समझाते हुए कहा बेटा भद्र राज दरवार में पूरे अदब से जाना समस्दार बन कर जाना और समराट जो भी प्रश्न करे उसका विविग पूर्वक समाधान देना परंतु सिखाए पूत कहां तक स्वर्ग जाएंगे भद्र कुमार राजदरवार में पहुचा अभी तक उसने सूला बसंत पार किये थे उन मैसे बारा बसंत को खेल कून और पिताश्री की गोद में विदित किये थे चार बसंत काम भी किया तो पिताश्री ने घर के पश्यों की देखरे का कार सूपा था दरबार के सब्धे वारता लाप में भद्र कुमार के वचन तेल में पानी की तरह उत्राते हुए दरबारियों की हसी का पात बन रहे थे समराट ने पूचा भद्र कुमार पिताश्री के मंतित पत का भार वहन कर सकोगे भद्र कुमार ने कहा राजन मा भी कहती थी कि तुम मंति बनना चाहिए प्रश्ण और पी हुए मगर भद्र कुमार हसी का पात्र बनता रहा अंत में भद्र कुमार ने कहा राजन पिताश्री की लाखोग वशिशों के बाद भी मैं साहित और व्याकरण से कोशों दूर रहा अता आप हमें कोई अन्निक क्यार दे जिससे में आजीविका चला सको समराट ने कहा राजदर्बार में इस्थान पाने के लिए अध्यन आवश्यक है अता तुम जा सकते हो बिखारी हो या बाश्या अपनी निंदा कोई बरदाश नहीं करता बद्र कुमार भी निंदा का कूट पीकर दिगंबर मुनी की शरण में पहुचा विनेया वनत हो भूला हे भगवन मुझे ग्यान दो द्यालू मुनी राज ने ग्यान की ललक और चिंता की ललकीरे पढ़ ली और कहा मित्यार्थ को छोड़ सम्यफ्त को ग्रहन करो जिनेंद्र और जिनेंद्र वचनों में विश्वास करो श्री भक्तामबर जी इस्त्रोत के अठारवी काव्ड का शुद्धी मंत के साथ जाब करो तो तुम्हारे मनोरत की सिद्धी होगी भद्र कुमार ने यथा विती तीन दिन तीन रात अठारवी काव्ड की शुद्धी मंत के साथ आरादने की परणाम सरुप वजा देवी उपस्तित हुई बोली वस्त क्या चाहते हो मा ज्यान चाहता हूँ ऐसा ही हो कव देवी अंतर ध्यान हो गई भद्र कुमार समराट की दरवार में पहुचा तो भद्र कुमार को अतिशे प्रभावशाली विद्वान जान समराट आश्चर चकित हुआ भद्र कुमार ने कहा राजन जैन धर्म की ऐसी महिमा है कि शास्त्री ज्यान तो क्या शाश्वत ज्यान तक प्राप्ध हो जाता है धर्म का मूल सम्यक दर्शन है ज्यान ही मानव जीवन का सार है मरन नहीं जीवन सुदारो कि शास्त्री जीवन सुदारो कि शास्त्री जीवन सुदारो